रतनाकर जी ने जो बात कहीं वो थोड़ी सी उसमें गड़बड़ी है दो इस तरों पर आरक्षण अनुमन्य है केंद्री सूची पर अशुक जी मेरी बात से सहमत होगे और राज्य सूची पर इसलिए आईसा कहीं गड़बड़ नहीं आईसा नहीं कि अररिया में जो पिछल कर दो दो सूचियां है भारत में क्या समस्या है और यह समस्या केवल पिछलों में नहीं दलितों में भी है नाम अलग है राज्यों ने अपने धंग से उनको वर्गी करत की आए नीतिश बाबु ने अलग धंग से भिहार में आरप्षन की विवस्ता की की ने की आते पिछला महा पिछला आते दलित महा दलित किया ना मैं सिर्फ इतना समझना चाहा रहा था कि जो बात आई जो लोग अभी तक 75 सालों में जो जातियां पिछलों की या दलितों की आरप्षन की रोशनी नहीं देख पाई उनके लिए हमने सच में किया क्या अशुकी ने ठीक बात कहीं देख कहीं रोख थोड़ी नहीं कहीं ये लिखा कि जो आरप्षन धलितों के लिए ये केवल जातर समाज ही इसका मजा लेगा ऐसा तो कहीं नहीं लिखा सरकार को मालूम भी है कि कौन से जातिया है जो छूट गई है क्या उनके लिए कोई इस्पेशल ड्राइब चलाई गई कभी उनको आरप्षन की मुख्धारा में लाने के लिए कोई तपस्या की गई उनके बाल वच्चों को अच्छी शिक्षा दिक्षा देके दवडाने कोशिश की गई नहीं एक शोशा खतम और दूसरा छोड़ दो सियासी फुल्जडी चलाते रहो माल लीजिए जो जाती है इसे जिसकी बात अभी आश्रतनाकर भाई कहर रहे थे कि 5000 वाले को भी होना है बिल्कुल में तो करो 5000 वाले का भी उत्थान होना चाहिए आपको पता है ना कि ये 5 हैं भारत वर में जब आपको पता है तो उन्हें तो ततकाल मुक्धाराम लाकि प कि आपको पता है ना कि लेबंतरे के लिए भी है कह रहा हूं शिद्रबया जी के लिए और शैनी की जी के लिए ही कह रहा हूं जो जातियां अभी तक आरक्षण से वंचित महीं उनको लाके दे आगे बढ़ा देजिए पिष्णों में जलितों में आरक्षण का इस ढंक से तो एक बार होना चाहिए जैसे अचार करते हैं क्या लेकिन वो कैसे हो उसके मेकनिजम पर देश में एकराय बननी चाहिए समय देशी विशे है और सरकारों को अपनी भूमी का इमानदारी से निभानी भी चाहिए आखिर क्या कारण है कि उस ऐसी जोपनिया अभी तक हैं जहां रोष्णी पहुंची नहीं आरक्षण की क्यों क्या वो हमारी सामोहिक अस्फलता की कहानी नहीं है समय दान सभा ने तो दे दिया आरक्षण जो बात आशिश शत्रुवेदी उठाई वो भी महतपून है आप जिन जातियों के रिए कोटा फिक्स कर देंगे और उन जातियों के उमीदवार अगर जब तक उस स्थिति में नहीं पहुंचेंगे तो उस कोटा का क्या होगा कि प्रेक्टिकली उनका हिश्सा और कम हो जायगा दरित का क्या क्या ऐसा होगा जैसे रेलवे में मुझे पता नहीं अशोग जानते होंगे रेलवे persyन यसा Folies tá duker नि अहीं आया तो हात पर वाला बार जा जाए ऐसा तो नहीं हो सक्ता कि तब क्या होगा तो अभी जितने प्रतिशत मिल्ला है उससे भी गए और जो चीज आपको एक मोहले में अच्छी लग रही है वो पूरे शहर के लिए अच्छी क्यों नहीं है मैं तो बहुत ही नहीं कर रहे हैं किरो भाजपा को अगर ह हर्याना में यह चीज अच्छी लगी तो पूरे देश में क्यों नहीं कर रहे हैं मुझे पता है लेकिन मैं एक बात कहूँगा, बात खरी है, लेकिन कहूँगा जुरूर्ड उूट्ट की चोरी निहुरे निहुरे, क्या? जेब मेरा रखके उूट नहीं चुराया जा सकता है, जानलेना, विविक जी, क्या? उूट की चोरी होगी तो सगरा गाउं जानेगा, हमारी नानी कहा करती ही दिखावाती उट की चोरी नेवरे नेवरे ना लला आप इसना वड़ा काम कर जाओगे तो आप सुस्ते तो लंगाना कि आज बाहर बात नहीं आएगी पूरी देश में इस पर एक प्रित्क्रिया होगी मुझे पता ने फिर जब आप सम्वेधान की कॉपी लेके निकलेंगे मार्केट में तो लोग क्या कहेंगे मुझे ने पता दलित क्या कहेंगे लेकिन आरक्षन कितना सम्वेधन शील विशे है इसके लिए एक छोटा सा रीकेप कर देता हूँ बिहार में चुनाव था जिस वो चुनाव की बात कर रहा हूँ सन में भूल जाता हूँ जिसमें लालू जी नितिश्जी का अलाइंस था भाजपा अच्छा लड़ रही थी यहार सकते थे मोन राव भागवत वहां गए एक और उने एक सामान भाव में का को ऐसा नहीं था कि उनका क्या आरक्षण की भी समिक्षा होनी चाहिए भाई उसका भी आकलन होना चाहिए लालू जी ने उसको इस धंग से नेरिटिव बना के प्ले कर दिया कि भाजपा के हाथ से जीत फिसल गई और गठवंदन के हाथ में आगे बाद में एक हजार सफाई दी रतनागर जी भाजपा ने और संग ने ना 24 के चुनाओं में क्या हुआ रतनागर जी भाजपाक से अच्छा को जानता इस बात को भाजपा समिधान और आरक्षण को और एक बात कही दूँ मेरी बात से अशोगी भी सह मत हुआ चुकि मैं बहुत ग्रासरूट लिबिल की बात समझता हूँ मैं बहुत बुद्वान आ बाकी समिधान में कितने पढ़ने लिखे गए हैं किसने लिखे कौन धारा को रूप धारा इससे कोई लेना देना नहीं अशोगी गलत कहूं तुमाफ कर देजिगा ननकू को मतलब है कि समिधान में आरक्षण है मैं पूझ कि नहीं बद इतने से क्योंकि इतना विद्वान कोन है जो पूरा समिधान पड़े भाई रोटी की समस्या चूझ रहा आदमी वहाँ इस पर निगहा है कि मेरी आरक्षण की जो सुविधाती वो यथावत है कि ने उसी के चलते भारती जनता पार्टी को लोकसभा में नुक्सान उठाना पड़ा और मसला यह नहीं कि मायावती जी किस पार्टी के साथ अलाइन है नहीं है उनका इंटेंशन क्या है मसला यह है कि देश की दो बड़ी राष्टी पार्टियां अगर वो यह तो ही मानदारी बरते कि अगर आपको लगता यह सही है तो राष्टी इस तर पर कहिए और अगर गलत है तो राज्जी में भी लागू क्यों हो ये बड़ा सवाल है धन्यवाद